हेलो, नमस्कार दोस्तों 11 जुलाई 2018 की 10 हिंदू एडिरोल डिसकसन में आपका स्वागत है यहाँ पे हम 10 हिंदू के important एडिरोल से वो डिसकस करेंगे तो चलते हैं आज की हमारी डिसकसन की तरफ सबसे पहले देख रहते हैं कि आज कौनकोंचे डिटोल हम यहाँ पे डिसकस करेंगे सबसे पहले जो यहाँ पे article आया है side में यह article आया है actually electoral reform और साइमेंटेस जो election की बात की जारी है उसके बारे में तो इस article में कुछ पॉइंट अच्छे हैं उनको में आपे डिसकस करने वाले है यहाँ पे जो article है यह actually deep state के बारे में है कि यह deep state में जो प्रोबल नहों काफी deep गहरी होती जारी है उनके बारे में तो basically क्या deep state होता है उस concept को जानेगी और इसमें actually USA और पाकिस्तान के बार में आपे पॉइंट है वो डिसकस किये गए है तो इसे हम यहाँ पे डिसकस करेंगे यहाँ पे जो article है political motivated है हमारे लिए कुछ काम का नहीं है यह जो article है यह है UNHRC है United Nations Human Rights Council है उसको लेके कि यह भी US ने उसे exit कर लिया उसको लेके यहाँ पे points है हो सामने आ रहे है कि Human Rights के लिए US हो लगातार पीचरता जा रहा है तो वो सारे points यहाँ पुछ points यहाँ पे काम क्यों जाते है उनको हम यहाँ पे discuss करेंगे next page भी हाँ भी जो article है आज यहाँ पे इसमें interview discuss है वो क्या गया और इसमें discuss क्या गया कि किस तरीके से data है वो एक एहम रोल निभा सकता है डिजास्टर से नहीं पढ़ने के लिए तो इसे भी हम यहाँ पे discuss करने वाले है तो चलते हैं हमारी discussion की तरफ सबसे पहले हम देखते हैं disaster के बारे में देख लेते हैं रैटर यह बता रहे है कि देखो जब भी disaster आता है तो हमेसा काफी बड़ा नुकसान है वो होता है चाहिए किसी country में या कहीं बे disaster से नुकसान हमेसा यहाँ पे होता ही है अब बात ऐसी कि disaster को हम complete देखे से बेन तो नहीं कर सकते है जैसे man-made जो sorry natural disaster है उसको हम खतम तो नहीं कर सकते है यार आप से आगे से जवाला मुखी नहीं फटेगा आप से आगे जो भी आप उसे तो भुगम भुगरा नहीं यह चीज़ तो हमारे हाथ में नहीं है कि यहां के लोगों को नुकसान जहला नहीं पड़ेगा वो पहले ही यहां से अपनी जान बचा लेंगे तो इस तके से यहां पर रेटर बता रहे हैं कि देखो अगर data का सही धंक से utilization या यूज किया जाता है तो disaster से हम नहीं पड़ सकते हैं या disaster से जो होने वाला खतर है उस यह डिजाश्टर के तुरू तो उस तोरण अगर हमारे पास data है तो हम पहले से एक तरगी से समझ सकते हैं हम उसकी sequence समझ सकते हैं कि भुकंप ऐसे आसे आपता है तो उससे इस तरगी के नुकसान होते हैं तो इनके लिए हम प्रोप्रियर सोल्यूशन उठा सकते हैं बेसिकली रैटरी आपर फिर एक्जांपल दे रहे हैं 2004 की सुनामी के बारे में कि देखो 2004 की टाइम पर सुनामी एए थी इंडिया में उस टाम पर लगबग 14 देशों में इस पर का एफेक्ट पढ़ा था मैं लिए देखा जाए तो साउथ जो इस्ट की कंटीज हैं साउथ हमारा बारिस अच्छे वाली होने वाली है फ्लोड आने के चांसे हैं तो हम पहले से इस टेप उठा सकते हैं बेसिकली टैटरी आप यह परइट इंडिकेट कर रहे हैं कि देखो बहिया जो भी हमारे पास डाटरा है आगीी बारीस वोगरा के बारे में उस डाटा को 迅ची दाटा को हमें यूज करना चाहिए डाटा तो जब को analysis कर लिया जाए या data को analyze किया जाता है तो जो भी नुकसान होते हैं tsunami वगरा से आप हो सकते हो disaster से उससे हम निपट सकते हैं इसके बादे बात की जारी United National Development Program के भी खाफ सारे प्रोग्राम चले जाते हैं disaster से निपटने के लिए और यहाँ पर बात की जारी नेशनल डिजास्टर लोस एंड डेमेज डाटाबेस की कि United National Development Program है वो सभी कंटी जास्टेट के साथ मिलकी कर रहा है नेशनल डिजास्टर लोस एंड डेमेज डाटाबेस के तियार कर रहा है बलब एक डाटाबेस हमारे पास होना चीए हमारे पास information सारी collect सारा information हमारे पास होना चीए डिजास्टर लेटेड ताकि जब भी फ्यूचर में कोई डिजास्टर आने की संभावना हो तो उस डाटा को हम समझते हुए आगे से जो खतरा हो रहा है उसको हम कम कर सकते हैं फिर यहां पे राटर को सेजेशन दे रहा है कि जैसे एक तो time to time mock drill वगरा है वो होनी चीए कि यह बार हम काफी लाप रोए बस लेते हैं कि आज लो कोई डिजास्टर आएगा तब देख लें कुछ नहीं होने वाला अगरा तो मेर एक तो mock drill वगरा है वो continue रखनी चीए फि गोवर्मेन पे पहले से कोई डेम बगरा बना या फिर कोई breeze वागरा बना देखें तो हो कैई अगर इस फाली area में flood आती है तो गोवर्मेन उस डेम अगरा की डेम वगरा के उपर से जा सकते है या फिर आप बुलच्छतों कि जो भी breeze बना बना उसकी help से और लोगों के जैसे कि आप एक्जाम पर ले सकते हो जाए जापान का जापान में आपको बताए कि सबसे जादा देखा जाए तो इसलिए उन्होंने वहां पर अपने जो घर वगर की डिजाइन ही ऐसी तयार कर रखी है कि बुकम के दोरान उनको लोग सकम हो और वैसी उन्होंने यह डिजा जो बदिजास्टर से कि जो भी खत्रे होते हैं उनको हम कम कर सकें तो यह था Complete अर्टिकल इसे हमने डिसकस किया आप चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ नेक्स जो आर्टिकल हुआ है One Nation, One Election जिसे आप बोल सकते हो कि Simon Tinson नी Election की बात यहाँ पे की जारी है तो writer यह कह रहे हैं कि देखो भी आप government है वो कह रहे है कि Simon Tinson नी Election है वो हम यहाँ पर आज़ित करवाएंगे उसके लिए खाफ़ी सारे वो आयुजित करवाने से सोलीशन थोड़ी हो जाएगा तो साहिमन पिंसली एलेक्षिन का मतलब के हैं इसका मतलब सिधा यह है कि लोकसभा के एलेक्षिन और आजे सब आप बोल सकते हो कि जो स्टेट की विधान सब है उनकी एक साथ कंड़क करवाना उस बात के आपे फोकस क होते तो आपको बता कि बार मोडल हो कुंटेक लगेगा बार बार तो उसके दोरन में वहाँ पर जो भी पॉलिशी वगर है इसकी मगरा वो नहीं धंग से चली पाएंगे तो एक तरी की से क्या है कि जो डूप्मेंट का काम होगे नहीं रुख जाता है तो उसमें बेनिफि बार को रहा है वोजव डिशी में रूख जाते है या फिर बात है बात करिया तो इसके बार कहन आते हैं कटेक्सें बार श्र्चेंट की तरफ लगा जाते हैं और पात आती है तो सेंड़ल की तरफ उपने काम की घला करना सुनक्तर पो Papa फोकस नहीं कर पाते इं इसके बाद से आप बोल सकते हो कि जो election हो conduct कर वह जाते हैं तो वो अगर बार-बार election नहीं होंगे एक ही बार-एक साथ election करवा दिया जाएंगे तो यह पैसा भी बच जाएगा तो यह तो आगे कुछ benefit और भी खेर काफी सरे benefit अब मैंने आपका मैं पर दो-चार benefit बता दी हैं अब बात करे negative point की negative point की बात असे हैं कि देखो जो politician है अगर election बार-बार होते हैं मालो की अभी election 2019 में लोकस बाग election होने वाले हैं उसके बाद फिर किसी state assembly के election आज जाएंगे तो उसका मतलब क्या हो है कि politician बार-बार जनता के पास जाएंगे और जनता को मनाने के लिए उन्हें थोड़े development के काम करने बढ़ेंगे तो इससे होगा क्या अगर एक ही बार election हो जाएंगे तो फिर पांच साल गया जनता आख बंद जो politician है वो आँख बंद करके सो जाएंगी किया चलो ठीक है अब तो हमारी सता आगई पांच साल तो हमें कुछ नहीं करना पांच साल बार देखेंगे तो आपको पता है ओबिसली सेंटरल के जो इस्यू है वो ज़्यादा हावी रहेंगे लोकल मुद्धों को वेल्यू नहीं दी जाएगी तो लोकल जो मुद्धो वाली जो पार्टी है वो अपना बहुमत नहीं सिद्गर पाएगी तो उससे लोकल लेवल पर हो सकता है तो य बेसिकली इसका एक नुकसान है वो बताया जा रहा है एक इसका नुकसान ही बताया जा रहा है कि देखो अगर जब भी यह मानलो की लोकसभा और स्टेट सेंबली के लेक्शन हो रहे हैं यह मानलो किसी कारणाट सेंबली डिजोल हो गई इसी स्टेट की तो उस कंडिशन में कि हाँ भी कंड़ेक करवाने से काफी नुकसान होगा यह वगरा वो तो वो देखो हमारे लिए हाँ पर आर्टिकल में पॉलिटिकली पॉइंट डिसकस किया गया है बीजेपी कॉंगरेस के तो वो तो हमारे लिए एकजाम में इंपोरेंट है नहीं बट बेसिक जो चीज थी स इमन टेंजन ली जो इलेट् से xu다면 लिए पिर हाँ पर यहांपे राटर अपने कुछ सजेशन लेए है। यह दे घे का खैसी हो काई में जर वे नहीं पर पर उस टेम्पे हम यह देखना नहीं है कि वो इस्टेट जिनके 2019 से लेकि मलब 2020 में यह लगब यहां तक इसी के इलेक्षन आ रहे हैं उस्टेट असेंबली के उनके तो करवाते हैं 2019 के साथ ही तो गोवर्मेंट के साथ एक साथ बढ़न नहीं बढ़ेगा एक तो उ 2020 के बाद continue issue रहेगा यह उसके बाद सारे election एक साथ होते रहेगे तो हाँ पर समस्या का समाधन अपने आपी हो जाएगा तो यह एक तो इनकी दोरा suggestion दिया जाता है यह दूसरी बात ही कि जारी है कि देखो अगर लोग सभा डिजोल करने के बाद आती है तो लोग सभा डिज मतलब जब दूसरा option या दूसरा alternative तयार हो तभी लोग सभा को डिजोल है वो करना चीए इसके बाद में रैटरिया कहा रहे है कि देखो भी यह और भी बहुत सारे कामना साइमेंटेंस ने election की बात के लावा जैसे कि electoral reform की बात की जारी है उस पर focus क्या जारी है जो black mini की बात है election में यूज की जाती है उसके दर फोकस क्यों नहीं क्या जारा हो भी तो काफी important होता है ना तो यह point यह पर रैटर के दौरा आ जाता है क्यों की जो एजेंसी होती है गौर्णमेंट की जो बोडी वगर होती है वो उस गौर्णमेंट को डंग से काम नहीं करने देती है जैसे कि आप example लेशकते हो पाकिस्तान का और USA का सबसे इच्छा पाकिस्तान में देखलो आपको पता है कि जनता के द्वारा सरकार हो चुनी करने देती ही बात की जारे USA की कि टर्म साब काम करने कोशिस करते हैं कि मैं यह कर लूँगा मैं रसिया के साथ रिलेस्ट इंपूर करूँगा मैं वह करूँगा वहां की एजेंसी उनको ऐसा काम नहीं करने देती है तो मतलब एक तरह से वो डीप स्टेट बन गया है उसको कि जनता के द्वारा तो चुनियों डेमोकरिटिक सरकार है वहां कि स्टेट के एजेंसी उसे डंक से काम नहीं करने जाते हैं उस इसको कहते हैं डीप स्टेट तो देखो अभी आपको पता है कि पाकिस्तान में तो मिलिटरी की नाम से सब कुछ चलता है लोगतंतर से इपना से मिलगा तो वो बात यहां पे सामने आ जाती है कि डीप स्टेट है वो लगाता है यह दोनों बढ़ते जा रहे हैं और इनमें प्रोबलम और जदा बढ़ती जा रही हैं यह तो आब आप खुल जानते हो कि कोई कंटी है उसमें डेमोकरिटिक मिलब जनता के दोरा चुनिय सरकार काम नहीं कर रही है वहाँ पे एक तरिके से हालत खराब हो रहे हैं वहाँ पे मिलिटरिया और कोई जेजनसी वो अपने आप रोल बढ़ा रही है तो उसका मतलब क्या हुआ उस स्टेट के कोई डेमोकरिटिक वेलू रहेगी नहीं तो वो बात यहां पे बताएगी है नेक्स्ट बात की जारी है आपे UNHR से करें उनाइटे नेशन हुमन राट काउंजली कंटेक्स्ट ही है कि USA अभी एकजिट हो गया तो पहला बात ही आती है कि USA एकजिट क्यों होगा तो देखो बात ऐसी है आपको पताए USA और इस्राइल की दोस्ती बहुत गहरी है और इसक पताए इस्राइल की मिलाब हो सकते हो के एक तरहे से काफी आप बोल सकते हो कि USA की जो ज객 यूज कंटे है उसकी जासे USAयव बहुत जाद है इसरेल के साथ यह है बेसिकली वहाँ पे अब बात ऐसी थी आपको पता कि अभी रिसेंटल युएसे ने क्या क्या था युएसे ने बोला था कि इसरेल की जो केपिटल है वो तल अभी की जगा है अब से होगी जरूसुलम तो उस चीज़ को लेके पूरे वर्ड में विवाद जा गया क्योंकि जरूसुलम में एक विवादित सिटी है आपको पता है पैलेस्टीम और इसरेल के बीच में तो यह सारा मामला था इस चीज़ को लेके फिर के वहाँ उनाइटे नेशन हुमन नेट काउंसल ने इसरेल को एक तरीके से आप बोल सकते हो कि क्रिक्टिसाज कर इसरेल पर आरोप लगाना शुरू कर दिया और इसी बात को लेके USA अच्छा नहीं लगा और USA ने उनाइटे नेशन हुमन एट काउंसल से एकजिट है वो ले लिया इससे पहले USA और इसरेल दोनों ने UNESCO से भी पना हाथ अगो खींस लिया था तो वह बात यहां पर लगा थ आगे राइटर बता रहे हैं देखा रहे हैं कि USA में पॉपुलिजम आ यार जो टरंप साब है वो अपनी पॉपुलिटी वो बनाएं रखने के लिए ऐसे स्टेप उठा रहे हैं वोट बैंक के चकर में उन्होंने ऐसा स्टेप उठा है ताकि जूज कम्यूनिटी को है जू हुमन आट्स के वो ब्हु जादा हो रहा है देखा जैं महिनमार का फीयम ले सकते हो बंगलादे Puis यहमिन से रहे सकते हो अफगानिस्तान ने सकते हो अफ्रीका में ऑन पी जब बेटी सन एं आमपर न का दबदबा कर रहा था उस टेम पे हुमन आट्स का वो और देखा नर तो USA को यह होने वाला है कि USA के खुद की value डाउन होने वाली है लोग USA पे बाकी कर्णटी जाने भरोसा नहीं करेंगी इसके बात देखी जारी है कि देखो जो humanity या मानुपता की जो बात यहां पे आती है उसे नेपटने के लिए 2006 में UNHRC को बनाया गया था और कि Human Rights Council में आप बोचेतों कि USA सपोर्ट नहीं कर रहा है तो इसका अंबलब USA वो मानुपता के लिए डंग से काम यहां पे नहीं करने वाला है फिर रैटरिया बता रहा है कि USA अपनी image तो लगातार कोता ही जा रहा है और USA अपने popularism भी trade war का भी हमने देखा था पीछे article डिसकस की है कि किस तरह के चे युएसे trade war में घुसा पड़ा है USA बाकी गंटीज को अपनी जो आप global policeman काम कर रहा था वो भी कहीने के पीछे चूट रहा है इरान की नुकलेटरी भी उन्होंने cancel कर थे तो लुएस से खुद confuse हो रहा है कि भी करना क्या है हड़ाट भी वो सिधर पंक फड़फड़ा रहा है और USA के चकर में उन्होंने SSH टेप लिया है तो ये तो थी आज गे माई discussion फिलहाल की discussion में इतना ही है Thank you very much for discussion